इस टुटोरियल में हम यह इंट्रेस्टिंग सम्सॉल करेंगे इस तरह की 16 टाइल से मिलके बना है तो यह सारी ट्रेंगल सेम साइज की है और उसमें सबसे छोटी साइज जो है 9 सेंटीमिटर उस से बड़ी वाली 28 सेंटीमिटर और तीसरी सबसे बड़ी साइज दिये हमें 35 सेंटीमिटर ठीक है यह सारी ट्रेंगल इसी साइज की है find the cost of polishing the tiles at the rate of 50 पैसा per centimeter square यह P का मतलब होता है पैसा ठीक है अब हमें यह find out करना है कि अगर हम इन सारी tiles को polish करें और polish करने का rate यह हो 50 पैसा per centimeter square मैंने आपको पहले भी यह बताया था कि जब मैं centimeter square या meter square इस तरह के unit की बात करता हूँ जिसमे unit square में हो तो उसका मतलब यह होता है मैं area की बात कर रहा हूँ ठीक है तो अगर मैं area की बात कर रहा हूँ तो वो यह कह रहा है कि per centimeter square one centimeter square को per centimeter square का मतलब होता है one centimeter square one centimeter square को अगर polish करने की cost 50 पैसा है तो इस पूरे को polish करने की cost कितने होगी उसका मतलब यह है कि मुझे इस सारे का सबसे पहले तो area निकालना है तो चलिए हम पहले वही काम करते है ठीक है अब area पहले मैं अगर इस triangle का area निकाल लूँ एक triangle का तो उसको 16 से multiply करूँगा तो यह सारे का area निकल आएगा क्योंकि सारी triangles एक जैसी है तो पहले मैं सरफ एक triangle लेता हूँ ठीक है तो किसी एक triangle के लिए in any triangle किसी भी एक triangle में मैं उसकी पहले sides लिख लेता हूँ एक side मुझे given है 9 cm दूसरी को मैं B बोल देता हूँ वो given है 28 cm और तीसरी C बोल देते हैं उसको 35 cm ठीक है यह हो गई sides अब अगर हमें sides given हो किसी भी एक triangle की तीनो sides given हो तो हमें यह पता है कि using heroes formula हम लोग उसका area निकाल सकते हैं यह उसका formula होता है जिसमें A, B, C तो उसकी sides होती है और S क्यों होता है perimeter का half यानि कि तीनो sides का sum divided by 2 तो पहले मैं S निकाल लेता हूँ तो S आजाएगा मेरा A plus B plus C divided by 2 और वो कितना हो गया 9 plus 28 plus 35 ठीक है divided by 2 विच इकल टू यह सम करोगे 72 आएगा divided by 2 which is equal to 36 तो S मेरा आगया 36 अब मैं area निकाल लेता हूँ अब यह मेरा area का formula है triangle का तो S मेरा है 36 into S minus A S 36 और A कितना है 9 S minus B 36 minus 28 S minus C 36 minus C कितना है 35 इसका square root तो यह तो 36 आगया 36 minus 9 27 36 minus 28 is 8 और यह कितना हो गया 1 इसका square root 36 is 6 square तो यहां से तो 6 वैसे ही बाहर आगया multiplied by अब 27 को मैं 3 into 3 into 3 लिख सकता हूँ और 8 को मैं लिख सकता हूँ 2 into 2 into 2 right इनको prime factors में लिख लिया यहां से 1 pair 3 का बन गया और 1 pair बन गया 2 का 1 multiply होगे ऐसे ही रह गया तो यहां से आ गया 6 into 3 into 2 यह 3 और 2 बाहर आ गये और अंदर कितना बच गया 3 into 2 यानि कि 6 तो यह कितना बन गया 36 square root 6 और इसको जब आप solve करोगे square root 6 को अगर आप solve करोगे तो इसकी value होती है approximately 2.45 तो इसको multiply करने पर मुझे मिल जाएगा 88.2 centimeters square तो यह मेरा एक triangle का area गया किसी भी एक triangle का area जैसे हमने यह mention किया था तो उसका area गया अब हम पूरे floral design का area निकाल लेते हैं तो यह मैंने यहां पर दुबारा लिख लिए कि एक triangle का area 88.2 centimeter square मिला था area of 16 triangles तो वो कितना आजाएगा एक का जितना area उसको 16 से multiply कर दो यानि कि 16 into 88.2 which is equal to इसको solve करोगे तो आपके पास आएगा 1411.2 centimeters square ठीक है यह simple सी multiplication आप खुदी कर लो तो इतना answer आजाएगा आपका इतने centimeter squares इस पूरे floral design का area आगया अब हम बात करते हैं cost की अब वो कहता है कि one centimeter square अब हम इसकी cost निकालते है ठीक है अब वो कहता है कि one centimeter square की cost कितनी है 50 पैसा जब हम ऐसे लिखते हैं न 50 पैसा per centimeter square per centimeter square का मतलब one centimeter square पे कितनी cost है अब one centimeter square पे 50 पैसा cost है तो 1411.2 cm² के लिए कितनी cost होगी देखो एक cm पे अगर 50 पैसे है तो 2 cm पे कितनी हो जाएगी 2 x 50 है ना डबल हो जाएगी 4 cm² के लिए क्या हो जाएगा multiply by 4 हो जाएगा तो इसके लिए कितना हो जाएगा इसको मैं इससे multiply कर दूँगा यानि कि 1411.2 x 50 पैसा क्योंकि अभी हम unit पैसा ले रहे हैं cost का तो इसलिए पैसा ही साथ में आएगा तो ये कितना बन जाएगा मेरा इसको जब आप solve करोगे तो आपका answer आजाएगा 70560 पैसा तो यहां तो आप अपना answer यहीं छोड़ दो और अगर आपको इसको rupees में convert करना हो तो अब 1 rupee में कितने पैसे होते हैं 1 rupee जो है वो 100 पैसे के बराबर होता है 1 rupee 100 पैसे के बराबर होता है तो अगर इसको मैं 100 से divide करूँ तो वो मुझे rupee में मिल जाएगा तो यानि कि यही cost जो है इसको मैं 70560 divided by 100 रिखंगो तो यह इतने rupees हो जाएगा which is equal to 705.6 rupees that's it from this tutorial keep watching मैथे माफिया ट्यओ्रो उंचित है कर दो थाएगा तो यह जो शो नाएगे बराबर होस्स गवी जो चिते है है एह